भारत का अर्थ है, भारत, भाव मतलब समवेदना, क्योंकि अभी आपके जीवन का सारा अनुभव इंद्रियों पर है, आप जो देखते हैं, सुनते हैं, सूगते हैं, स्वाद लेते हैं, छूते हैं, यह अलग-अलग तरह की समवेदनाएं हैं, भाव यानी समवेदना, अगर आपने ठीक से ताल मिला ली, तो आप एक बहतरीन इंसान है, अगर आप ताल चुग गए, तो जीवन प्रक्रिया आपको रौंदरा लेगी, तो हमने इस राष्ट्र को पुकारा, भारत, क्या तब हम से गलती हो गई, कि हमने भारत का नाम बदल कर इंडिया, बहुत बड़ी गलती, क्योंकि आपको ये बात समझनी होगी, जब भी कोई किसी देश पर कबजा करता है, चाहे कोई भी आक्रमनकारी हो, सबसे पहला काम वो क्या करते हैं, वो आपका नाम बदल देते हैं, ये हावी होने की टक्नॉलोजी है, ये गुलाम बनाने की तक्नीक है, अ इन नाई, मैट रास हो गया है, हमें नहीं पता कि हम मैट थे की रासकल, इसी तरह इंडिया इसका क्या अर्थ है, इसका कोई अर्थ नहीं है, मतलब अगर मैं आपको एक अर्थ हीन नाम दे दूँ, तो आप मेरे सामने एक अर्थ हीन बेवकूफ व्यक्ति बन जाएंगे, क यूँकि राष्ट्र बस एक विचार होता है। जब ये विचार आपके मन में प्रज्वलित होकर दिल में बस जाता है और आपका ये भाव सर चड़ कर बोलता है। तो कम से कम जब वह 1947 में गए तो पहली चीज हमें ये करनी चाहिए थी कि नाम बदल दिया जाता। और इस तरह बदला जाता कि ये किसी ना किसी तरह हर किसी के मन में गुंचता अभी आप अंग्रेजी नाम इस्तमाल कर रहे हैं इस देश में मुश्किल से 2 या 3 परसेंट लोग ही ठीक से अंग्रेजी बोल पाते हैं मुझे लगता है कि मैं हमारे वर्तमान प्रधानमंत्री जी से एकनिवेदन करना चाहूँगा कि हमें इस देश का नाम बदल के कुछ ऐसा रखना चाहिए कि ये सब के दिल में धड़के मैं जानता हूँ कि बुद्धी जीवियों की एक पूरी भीड कहेगी कि नाम में क्या रखा है अच्छा खुद को टोबू बिलाइए मैं किसी चीज के खिलाफ नहीं हूँ मैं बस इतना कह रहा हूँ जो हम बोलते हैं वो बस एक ध्वनी है इसका अर्थ सिर्फ एक मनववग्यानिक चीज है एक सामाजिक चीज ध्वनी का अपना स्थित्व होता है और इसमें शक्ति होती है भारत में शक्ति है ये शक्ति इस देश के प्रतेक व्यक्ति के दिलों से होकर गूंजनी चाहिए